ओम नमाशिवाय भाद्रपद मास सोम वार क्रिश्न पक्स प्रतिपदा तिथी पूरे दिन साम 7 बज़कर 20 मिनट तक लगी रहेगी तत पस्चात दितिया तिथी प्रारंब हो जाएगी चंद्रमा सत्विषा नक्षत्र में दोपहर 3 बज़कर 5 मिनट तक चलते रहेंगे तत पस्चात पूर्वा भादरपद नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षत्र स्वामी ब्रिहस्पति देव हैं आज भी राहू के नक्षत्र का प्रभाव दोपहर तक मिलता रहेगा तत पस्चात प्रिहस्पति के नक्षत्र का सुभत्व प्राप्त होगा आज के जन्मे जातक सुंदर, बुद्धिमान, प्रभावशाली, ब्यक्तित्तो वाले, अनुशासन प्रिय, आशावादी, महत्वा कांच्षी और बेवहार कुशल होते हैं दूसरों से काम निकालने में चतुर, मितब्याई, बिज्ञान, तकनीकी तथा सिक्षा सास्त्र में रूची रखने वाले, यात्रा प्रिय, सम्मान पाने वाले और उच्चा विलासी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा शनी और ब्रिहस्पती की इस्थिती अनकूल रही तो फून सफल होंगे चंद्रमा आज में पूरे दिन कुम्भ राशी में ही चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी शनी देव हैं आज के चंद्रमा पर ब्रिहस्पती की पांच मी दृष्टी और साथी साथ्षनी की तीसरी दृष्टी पढ़ रही है जिसका मिला जूला प्रभाव प्रतेक जात्कों पर उनके अपने-अपने कारकों और महा दसा के अमसार पढ़ता रहेगा मेश राशी के जात्कों के लिए पिछले दिनों की चली आ रही भ्रम की स्थिती में सुधार होगा आत्मिश्वास में विद्धी होगी और कारेच छेत्र में सकारात्मक पहल जारी रहेगी घरेलू तनाव और अविश्वास की स्थिती में भी सुधार मिलेगा साजेदारी के कामों में लाव की सिति पैदा होगी और आर्थिक छेतर में सहयोग मिलेगा कार्योजनाओं के कुछ नए अध्याय जुड़ेंगे और विकास की दर पीबर होगी सरकारी करमचारीयों के आत्मिश्वास में विध्धी होगी और अकस्मात लाव के अउसर मिलेंगे विध्यातियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और पहले की चली आ रही स्वास संबंधी जटिलताओं में राहत का संकेत मिलता है ब्रिश राशी के जात्कों के लिए आज का दिन कारेच्षित के सुधार और विकास के प्रतिक एंदित रहेगा रचनात्मक प्रयास आर्थक होंगे अधिकारियों का सहीयों का प्यच्छित मात्रा में मिलता रहेगा चंदर्मा दोपहर तक राहू के नक्षत्र में चलते रहेंगे तत्पस्षाद बिहस्पती के नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे अपने कार योजनाव में आवश्चक दिशा निर्देश लावदायक सिद्ध होगा रुके हुए काम संपन्ध होंगे और आर्थिक लावमन मुताबिक मिलता रहेगा मगर स्वास संबंधी आवर्शिक सावधानी रखनी चाहिए संतान संबंधी दायुत की पूर्ती होगी विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मिथुन दाशी वाले जात्कों के लिए कारेच छित्र में चली आ रही रुकावटें दूर होंगी अधूरे काम पूरे होंगे और नए प्रस्ताव सामने आएंगे नई कार योजनाओं में साजेदारी लावदायक रहेगी और कुछ कामों को संपन होने से आपके आत्मिश्वास में ब्रिद्धियोगी संबंधित मामलों में यात्रा संभावित है अचानक आठिक लाव संभव है सहगयोगीयों के साथ मानसिक तालमेल में कमी और स्वास संबंधि जटिलताओं का संकेद भी मिलता है हाला कि विद्ध्याथियों के लिए आज का दिन उत्तम होगा सिक्षा प्रत योगिता में सफलता मिलेगी साथ ही धार्मिक भावना में विद्धियोगी और देव दर्शन के योग बनते हैं करक रासिके जातकों के लिए अनावस्यक चिंता और मानसिक जटिलताओं का दोर जारी रहेगा कुछ मामलों में अनावस्यक तनाव, खर्च और भाग दोर संभावित है साजेदादी के कामों में लाव मिलेगा और यात्रा या प्रवास की स्थिति बनती है मगर कारिच्छेत में नए प्रस्ताव और विकास की संभावनाएं बनी रहेगी कुछ उद्देशों के प्रती मन ससंकित रहेगा मगर अंततह सफलता मिलती जाएगी ब्यावसाइक सुधार और कारिच्छेत के प्रती दक्षता बढ़ी रहेगी विद्ध्यार्थी अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें सफलता मिलेगी नियजी निवेश केलगी आज का दिन उचित होगा संबंधों की मधूर्ता कायम रखें और वाहन सावधानी से चलाएं सिंग रासी के जात्मों को कारिच्छेत में सफलता मिलेगी और आर्थिक लाव के नए उसर सामने आएंगे सकारात्मक सोच उर्जावान बनाएगा और कारिच्छेत की छमता में बिद्धी होगी रुके हुए काम संपन्न होंगे नई कारियोजनाओं और साजेदारी के कामों के लिए समय अनकूल रहेगा और सम्मंधित मामलों में प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी आर्थिक लाव की स्थिती मन मुताविक बनी रहेगी विद्यात्यों को सिक्छा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और वैवाहिक प्रयास फलिभूत होंगे मगर वाहन सावधानी से चलाएं और स्वास समन्धी आवर्शक सावधानी बनाए रखें कन्या राश्य के जात्कों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा कारे छेत्र में मन मुताविक सफलता मिलती जाएगी और आठिक पक्ष मजबूत रहेगा साजेदारी के नए प्रस्ताओं लाफदायक होंगे मगर नीजी निवेश के लिए दोपहर के बाद का समय उचित नहीं होगा मा के स्वास्त की चिंता लगी रहेगी और कुछ कामों में रुकावट संभव है हलाकि सकारात्मक पुर्जा बनी रहेगी और कुछ प्रयास सार्थक होंगे विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्येन अध्यापन में प्रयास जारी रखें पारिवारिक सुख सांति के लिए सभाद पुर्माहौल और रचनात्मक प्रयास अपयक्षित है तुला राशी वाले जात्कों के लिए कारिच शेत्र के उतार चड़ाओ और भरमात्मक इस्तिती में सुधार होगा रचनात्मक प्रयास और दिड़ हिच्छा सक्ती बरकरार रहेगी कारियोजनाओं में पैदा हो रही जटिलताओं को सुलजाने में सफल रहेंगे साथ ही नई कारियोजनाओं के लिए अधिकारियों का सहीयोग और आवश्यक बिसा निर्देश मिलता जाएगा आठिक लाव की इस्तिती मनमुताविक बनी रहेगी बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा प्रयास सफल होंगे नए रिष्टों के लिए वैवाहिक मामले सफल रहेंगे साथ ही अपने सामान के प्रति सचेत रहें गृष्चिक राशि वाले जात्तों के लिए पारिवारिक सुख सांती में बिद्धी होगी और पहले की चली आ रही परेसानियां तनाव और मानसिक जटिलताओं के से रहत मिलेगी कुछ बहु प्रतिचित काम होने से आपके आत्मिश्वास में विद्धी होगी नई कारियोजनाओं के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आपके दिछ इच्छा सकती और आत्मिश्वास से सफलता हासील होगी और प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी विद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आपके परिश्रम का पूरा लाव मिल सकता है निजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मगरस्वास संबन्धी जटिलताओं का संकेत मिलता है सावधानी अपेच्छी पर धनूराशी वाले जातकों के लिए आज का दिन कारेच छेतर में होने वाले प्रयासों और उसके प्रती सफलता की ओर संकेत करता है आपके मेहनत का पूरा फल मिलता जाएगा चंद्रमा आज दोपर तक राहू के नक्षतर में रहेंगे तत्पस्चात गुरू के नक्षतर में प्रवेश कर जाएंगे सासन सत्ताव अधिकारियों से सफलता की उमीद बनी रहेगी मगर नई कारियोजनाव और साजेदारी की प्रस्तावों में सावधानी अपेक्छित है नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनिकूल रहेगा विद्यातियों को अध्यान अध्यापन में सहयोग और सफलता की उमीद बनती है वैवाईक प्रयास फलिभूत होंगे साथ ही स्वास सम्मंद्री आवसक सावधानी बनाए रखे मकर रासि के जात्कों के लिए दोपहर तक का समय निर्णे लेने की छमता को प्रभावित करेगा और भ्रम की स्थिती संभावित है मकर दोपहर बाद ब्रियास्पति के नक्छत्र की भूमिका मन मुताविक आठिक लाव के लिए संकेत करती है साथ हैं ही आपकी वाणी किसी को प्रभावित करने के लिए सक्षम होगी और नितित करने की छमता का विकास होगा आपके कारेच्छेत के कुछ अधूरे काम चले आ रहे हैं उनके पूरे होने का समय हो चुका है हाला कि अधिकारियों की सक्रिय सभागिता बनी हुई है आठिक लाव के इस्थिति मन मुताबिक बनी रहेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सिच्छा प्रत्योगिता में सफलता मिल सकती है नीजी नीवेस के कुछ ही वजनाय पूरी होंगी मगर स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखे कुम्ब रासिके जात्कों के लिए कारिच्छेत के सुधार और आठिक लाव के प्रती रचनात्म प्रयास जारी रहेगा आठिक छेत में आने वाली अर्चनों से दोचार होना पड़ेगा और संघर्स की सिती संभावित है मगर काम करने के प्रती दिढ़िच्छा सक्ती और उत्साह बना रहेगा आठिक लाव मन मुताविक मिलता जाएगा और नई योजनाओं में संबंधित यात्रा का योग बनता है पारिवारिक सला लावदायक सिद्ध होगी साजेदारी के कामों में लाव संभव है विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सफलता के लिए प्रयास जारी रखें कुछ रुकी होई विवादित योजनाएं भी संपन्ध हो सकती है और वयवाहिक मामले फलिभूत होंगे मीन राशी के जात्कों के लिए दोपहर तक का समय महतपूर्ण निर्ने लेने के लिए संवेदन सील रहेगा अंचाही यात्रा और वय की स्थिती भी संभावित है मगर दोपहर बात का समय सहयोगी रहेगा मंगल, केतु की यूती, आर्थिक लाव और आत्मिश्वास को सुधिठ बनाने में सहयोग करेंगे और विभागिय करमचारियों वशासन सत्ता का सहयोग कायम रहेगा और स्वास समंद्री आवस्ट्रक सावधानी बनाए रखें आज के लिए वस इतना ही, कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाएद